पुरस्कार और सम्मान काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो। फ्रेंड्स, वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो सभी मैं इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस टॉपिक से हर एक एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाली है। और फ्रेंड्स, मेरी इस वीडियो को आप स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि आपको इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है आपके एग्जाम में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। हमारा पहला क्वेश्चन है, दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2022 से किस अभिनेत्री को सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आशा पारेख जी को। तो आशा पारेख जी को दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सर्वोच्च खेल सम्मान मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया जाएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, शरद कमल अचंता, जो कि भारतीय टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं। तो शरद कमल अचंता को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया जाएगा। फ्रेंड्स, 2021 से पहले इस पुरस्कार का नाम राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार था और 2021 में इसका नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया। और इस पुरस्कार को सर्वप्रथम उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में देना शुरू किया था और सर्वप्रथम ये विश्वनाथन आनंद को दिया था, जो कि भारत के महान शतरंज खिलाड़ी हैं। ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिष्ठित डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, रवि कुमार सागर को। तो रवि कुमार सागर को डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से जान लेते हैं क्वेश्चन के बारे में। यह पुरस्कार हर साल वंदे भारत फाउंडेशन द्वारा डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की जयंती पर प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने बाजरे की खेती को बढ़ावा देने के लिए पोषक अनाज पुरस्कार 2022 जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, छत्तीसगढ़ राज्य ने। तो छत्तीसगढ़ राज्य ने बाजरे की खेती को बढ़ावा देने के लिए पोषक अनाज पुरस्कार 2022 जीता है। अगला प्रश्न हमारा, चिकित्सा यानी कि मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार 2022 किसने जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, स्टार मार्क कर लेना इसे। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, स्वांते पाबो ने, जो कि स्वीडन से हैं। तो स्वांते पाबो ने चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार 2022 जीता है। अगला प्रश्न है, दुनिया की सर्वश्रेष्ठ नर्स का पुरस्कार गार्जियन ग्लोबल नर्सिंग अवार्ड 2022 किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अन्ना काबले दुबा ने, जो कि केनिया की हैं। तो अन्ना काबले दुबा ने गार्जियन ग्लोबल नर्सिंग अवार्ड 2022 जीता है।
फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है और वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी अच्छी लग रही है तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। साथ ही फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने आपके लिए एक गिफ्ट भी रखा है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम हमारी वीडियो के लास्ट में आपसे टेस्ट पार्ट लेते थे, अब से ये टेस्ट प्लस गिफ्ट पार्ट रहने वाला है। तो जो भी हमारे टेस्ट के दोनों क्वेश्चंस का आंसर बिल्कुल सही देंगे तो उनमें से हम लकी पाँच विनर्स को रैंडमली सेलेक्ट करेंगे और उनको हमारी तरफ से जो हमारी Current Affairs की बुक है वो बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो सभी को टेस्ट प्लस गिफ्ट पार्ट के लिए ऑल द बेस्ट. और ये जो पार्ट है ये मैं आगे वीडियो में थोड़ी देर में आपसे लेने वाला हूँ। अगला प्रश्न है, प्रतिष्ठित ओ हेनरी पुरस्कार 2022 किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अमर मित्रा ने। तो अमर मित्रा ने ओ हेनरी पुरस्कार 2022 जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिष्ठित टेम्पल्टन पुरस्कार 2022 किसने जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, फ्रैंक विल्जेक ने। तो फ्रैंक विल्जेक ने टेम्पल्टन पुरस्कार 2022 जीता है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, करोलिना विलावास्का ने, जो कि पोलैंड से हैं। तो करोलिना विलावास्का ने मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, साहित्य यानी कि लिटरेचर का नोबेल पुरस्कार 2022 किसने जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एनी एनॉक्स ने, जो कि फ्रांसीसी लेखिका हैं। तो एनी एनॉक्स ने साहित्य में नोबेल पुरस्कार 2022 जीता है। और ये पुरस्कार कौन प्रदान करता है? स्वीडिश अकादमी, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, एबेल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा option D, Dennis Parnell Sullivan को। तो डेनिस पार्नेल सोलिवन को एबेल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। अगला प्रश्न हमारा, स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2022 में लगातार छठी बार किस शहर को भारत का सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इंदौर शहर को, जो कि मध्य प्रदेश का शहर है। तो इंदौर को भारत का सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया है। वहीं बड़े राज्यों में सबसे स्वच्छ राज्य मध्य प्रदेश रहा है, छोटे राज्यों में सबसे स्वच्छ राज्य त्रिपुरा रहा है। ये दोनों बातें आपको याद रखनी है। अगला प्रश्न हमारा, कृषि क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए कृषि व्यवसाय पुरस्कार 2022 किस राज्य ने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हरियाणा राज्य ने। तो हरियाणा राज्य ने कृषि व्यवसाय पुरस्कार 2022 जीता है। अगला प्रश्न हमारा, उपन्यास हम यहाँ थे के लिए इकतीसवें बिहारी पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मधु कांकरिया को। तो मधु कांकरिया को उनके उपन्यास हम यहाँ थे के लिए इकतीसवें बिहारी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिष्ठित बैली के एशफोर्ड पदक पुरस्कार 2022 प्राप्त करने वाले पहले वैज्ञानिक कौन बने हैं? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सुभाष बाबू। तो सुभाष बाबू बैली के एशफोर्ड पदक पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले वैज्ञानिक बने हैं। और इन्हें यह पुरस्कार क्यों दिया गया है? टीबी चिकित्सा के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान देने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार चैंपियंस ऑफ द अर्थ 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पूर्णिमा देवी वर्मन को, जो कि भारत की हैं। तो पूर्णिमा देवी वर्मन को champions of the earth award 2022 से सम्मानित किया गया है और ये संयुक्त राष्ट्र का सर्वश्रेष्ठ पर्यावरण पुरस्कार है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव आई डबल एफ आई के तिरपनवें संस्करण में सत्यजीत रे लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कार्लोस सोरा को, जो कि स्पेनिश फिल्म निर्देशक हैं। तो कार्लोस सोरा को सत्यजीत रे लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया जाएगा। फ्रेंड्स, आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देता हूं कि हमारी अर्धवार्षिक Current Affairs की बुक लॉन्च हो चुकी है, जिसमें हमने जनवरी से जून तक के सभी Current Affairs को टॉपिक वाइज वन लाइनर फॉर्म में और एमसीक्यूज फॉर्म में आपके लिए प्रोवाइड कराया है। और इस बुक के लास्ट में हमने 15 टेस्ट के सेट्स भी रखे हैं, जिससे कि आपके Current Affairs की तैयारी काफ़ी अच्छे तरीके से हो जाएगी। और इस बुक को आप अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से भी बाय कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। और साथ ही हमारी 50,000 जीके की बुक भी लॉन्च हो चुकी है और इस बुक को हमने इतना कमाल तरीके से बनाया है कि आपके एग्जाम में 90 टू 95% ऑफ क्वेश्चंस इसी बुक से आ रहे हैं। तो आप इन दोनों बुक्स को बाय करें और अपने एग्जाम के प्रिपरेशन को और भी ज़्यादा स्ट्रांग बनाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भौतिक विज्ञान यानी कि फिजिक्स में नोबेल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी को, यानी कि एलन एस्पेक्ट जो कि फ्रांस से हैं, जॉन एफ क्लॉजर ये अमेरिका से हैं, एंटोन जी लिंगर ये ऑस्ट्रिया से हैं। तो इन तीनों को ही भौतिक विज्ञान में नोबेल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार 2022 में सर्वश्रेष्ठ डेयरी किसान का प्रथम पुरस्कार किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जितेंद्र सिंह ने, जो कि हरियाणा से हैं। तो जितेंद्र सिंह ने राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार 2022 में सर्वश्रेष्ठ डेयरी किसान का प्रथम पुरस्कार जीता है। अगला प्रश्न हमारा, तेनजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपयुक्त तीनों को, यानी कि शुभम धनंजय वनमाली को, जो कि जल साहसिक हैं। दूसरे हैं सुश्री नैना धाकड़, ये भूमि साहसिक हैं। भवानी सिंह सम्याल, ये जीवन भर उपलब्धि के लिए इन्हें तेनजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है।
फ्रेंड्स, आप हमारे व्लॉगिंग चैनल के साथ भी जुड़ सकते हैं। हमारे व्लॉगिंग चैनल का नाम है रवि दिति ब्लॉग्स। आप इस चैनल पर विजिट करें, इसे सब्सक्राइब करें और हमारे इंटरेस्टिंग व्लॉग्स का आनंद लें और साथ ही आप इस चैनल को भी खूब सारा सपोर्ट ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय कन्नड़ रत्न पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वाई के सी वाडियार को। तो वाई के सी वाडियार को अंतर्राष्ट्रीय कन्नड़ रत्न पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न हमारा, लक्ष्मी भंडार योजना के लिए किस राज्य ने प्रतिष्ठित स्कॉच पुरस्कार 2022 जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, पश्चिम बंगाल राज्य ने। तो पश्चिम बंगाल राज्य ने लक्ष्मी भंडार योजना के लिए प्रतिष्ठित स्कॉच पुरस्कार 2022 जीता है। और ये जो स्कॉच पुरस्कार है ये शासन, समावेशी विकास, प्रौद्योगिकी, प्रबंधन, कॉरपोरेट नेतृत्व, नागरिक सेवा वितरण, क्षमता निर्माण और अन्य के बीच सशक्तिकरण के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, केरल के प्रतिष्ठित एजुथाचन पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ए सेतु माधवन को। तो ए सेतु माधवन को केरल के प्रतिष्ठित एजुथाचन पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। ए सेतु माधवन प्रसिद्ध मलयालम कथा लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपन्यास द पैराडाइज ऑफ फूड के लिए जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, खालिद जावेद को। तो खालिद जावेद को उनके उपन्यास द पैराडाइज ऑफ फूड के लिए जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न, पहले केरल ज्योति पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया जाएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा option A, M T Vasudevan Nair को। तो एम टी वासुदेवन नायर को पहले केरल ज्योति पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया जाएगा। अगला प्रश्न हमारा, पत्रकारिता में उत्कृष्ट योगदान देने के लिए डॉक्टर मंगलम स्वामीनाथन राष्ट्रीय पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, विष्णु त्रिपाठी को। तो विष्णु त्रिपाठी को डॉक्टर मंगलम स्वामीनाथन राष्ट्रीय पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स, अब इस वीडियो का काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट पार्ट आ गया है, जो कि है टेस्ट प्लस गिफ्ट पार्ट, जैसा कि मैंने आपको ऊपर ही बताया था। तो जो भी हमारे टेस्ट के दोनों क्वेश्चंस का आंसर बिल्कुल सही देंगे तो उनमें से हम लकी पाँच विनर्स को रैंडमली सेलेक्ट करेंगे और उनको हमारी तरफ से जो हमारी Current Affairs की बुक है वो बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो सभी को टेस्ट प्लस गिफ्ट पार्ट के लिए ऑल द बेस्ट. टेस्ट का पहला क्वेश्चन है, दुनिया की सर्वश्रेष्ठ नर्स का पुरस्कार गार्जियन ग्लोबल नर्सिंग अवार्ड 2022 किसने जीता है? ये रहे आपके चार ऑप्शंस।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एबेल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? ये रहे आपके चार ऑप्शंस। तो ये था फ्रेंड्स हमारा टेस्ट पार्ट। आपको कमेंट बॉक्स में मुझे ये भी बताना है कि आपको हमारा ये नया initiative test plus gift part कैसा लगा। अगला प्रश्न है, वर्ल्ड ट्रैवल मार्ट में रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म ग्लोबल अवार्ड 2022 किस राज्य के पर्यटन विभाग ने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केरल राज्य के पर्यटन विभाग ने। तो केरल राज्य के पर्यटन विभाग ने वर्ल्ड ट्रैवल मार्ट में रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म ग्लोबल अवार्ड 2022 जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस महिला पत्रकार ने व्याख्यात्मक रिपोर्टिंग और कमेंट्री की श्रेणी में पुलित्जर पुरस्कार 2022 जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, फहमीदा अजीम ने, जो कि बांग्लादेश की महिला पत्रकार हैं। तो फहमीदा अजीम ने पुलित्जर पुरस्कार 2022 जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रसायन विज्ञान यानी कि केमिस्ट्री में नोबेल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी को, यानी कि कैरोलिन बर्तोजी जो कि अमेरिका की हैं, बैरी शार्पलेस ये भी अमेरिका के हैं, के मॉर्टन मेल्डन ये डेनमार्क के हैं। तो इन तीनों को ही रसायन विज्ञान में नोबेल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौसठवें रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया जाएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई, उपयुक्त सभी को, यानी कि सोथियारा छिम जो कि कंबोडिया की मनोचिकित्सक हैं, तदाशी हतोरी ये जापान के नेत्र रोग विशेषज्ञ हैं, बर्नाडेट मैड्रिड ये फिलीपींस के बाल रोग विशेषज्ञ हैं और गैरी वेंचेगी ये फ्रांस की पर्यावरण कार्यकर्ता हैं। तो इन चारों को ही चौसठवें रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया जाएगा, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, राष्ट्रीय लता मंगेशकर पुरस्कार 2019, 2020 और 2021 के लिए किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी को, यानी कि शैलेंद्र सिंह को 2019 के लिए, आनंद मिलिंद को 2020 के लिए और कुमार सानू को 2021 के लिए सम्मानित किया गया है राष्ट्रीय लता मंगेशकर पुरस्कार से। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैश्विक ऊर्जा पुरस्कार 2022 किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कौशिक राजशेखर ने। तो कौशिक राजशेखर ने वैश्विक ऊर्जा पुरस्कार 2022 जीता है। अगला प्रश्न हमारा, भारत के किस राज्य को संस्कृति सर्वश्रेष्ठ गंतव्य के लिए अंतर्राष्ट्रीय यात्रा पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पश्चिम बंगाल राज्य को। तो पश्चिम बंगाल राज्य को अंतर्राष्ट्रीय यात्रा पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भारत के सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार छप्पनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, नीलमणि फूकन को। तो नीलमणि फूकन को छप्पनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है।
अगला प्रश्न हमारा, प्रिट्जकर पुरस्कार 2022 जीतने वाले पहले अफ्रीकी कौन बने हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, डाइबेडो फ्रांसिस केरे। तो डाइबेडो फ्रांसिस केरे पहले अफ्रीकी बन गए हैं जिन्होंने प्रिट्जकर पुरस्कार 2022 जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रामनाथ गोयनका पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जिशान लतीफ़ को। तो जिशान लतीफ़ को रामनाथ गोयनका पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न हमारा, World Press Photo of the Year 2022 का पुरस्कार किसने जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एम्बर ब्रैकेन ने। तो एम्बर ब्रैकेन ने World Press Photo of the Year 2022 का पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिष्ठित वाइटली गोल्ड पुरस्कार 2022 किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चारुदत्त मिश्रा ने। तो चारुदत्त मिश्रा ने वाइटली गोल्ड पुरस्कार 2022 जीता है। फ्रेंड्स, अगर आप इंग्लिश में कंटेंट पढ़ना चाहते हैं तो हमारे इंग्लिश चैनल रवि दित्ती क्लासेस पर विजिट कर सकते हैं, इसे सब्सक्राइब करें अगर आप इंग्लिश में कंटेंट पढ़ना चाहते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो यूट्यूब पर हमारा नंबर एक Current Affairs का चैनल है, Current Affairs बाय रवि, आप इस चैनल पर विजिट कर सकते हैं अगर आप डेली Current Affairs पढ़ना चाहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिसेस वर्ल्ड 2022 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, शाइलिन फोर्ड ने। तो शाइलिन फोर्ड ने मिसेस वर्ल्ड 2022 का खिताब जीत लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, युवा गणितज्ञों के लिए रामानुजन पुरस्कार 2021 किसे प्रदान किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आपके आने वाले एग्जाम में किसी ना किसी में ये पूछा जाएगा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, नीना गुप्ता को। तो नीना गुप्ता को रामानुजन पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय लेखिका ने पहली बार हिंदी उपन्यास रेत समाधि यानी कि टॉम्ब ऑफ सैंड के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 जीता है? यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गीतांजलि श्री ने। तो गीतांजलि श्री ने अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 जीता है उनके हिंदी उपन्यास रेत समाधि के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सिंथिया रोसेन्सविक को। तो सिंथिया रोसेन्सविक को विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न हमारा, भारत के सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार सत्तावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, दामोदर मोजो को। तो दामोदर मोजो को सत्तावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को बाघों की आबादी दोगुना करने के लिए 2022 का प्रतिष्ठित टी एक्स टू पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तमिलनाडु। तो तमिलनाडु में है ये सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व जिसे कि टी एक्स टू पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
अगला प्रश्न, किस भारतीय खिलाड़ी को परम विशिष्ट सेवा मेडल और पद्म श्री सम्मान से सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नीरज चोपड़ा को। तो नीरज चोपड़ा को परम विशिष्ट सेवा मेडल और पद्म श्री से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2022 में कितने लोगों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कुल 128 लोगों को, ये आपको याद रखना है। 2022 में कुल चार लोगों को पद्म विभूषण, 17 लोगों को पद्म भूषण और 107 लोगों को पद्म श्री से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्कृष्ट महिला मीडिया कर्मी के लिए चमेली देवी जैन पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, आरिफा जोहरी को। तो आरिफा जोहरी को चमेली देवी जैन पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न हमारा, राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 में सर्वश्रेष्ठ राज्य की श्रेणी में पहला पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश राज्य को। तो उत्तर प्रदेश राज्य को राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 में सर्वश्रेष्ठ राज्य की श्रेणी में पहला पुरस्कार प्रदान किया गया है। अगला प्रश्न हमारा, मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड 2021 किस देश को मिला है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, डेनमार्क देश को। तो डेनमार्क देश को मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड 2021 मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस सुरंग ने इंडियन बिल्डिंग कांग्रेस आईबीसी में बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट का पुरस्कार जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अटल सुरंग ने, जो कि हिमाचल प्रदेश में है। तो अटल सुरंग ने आईबीसी में बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट का पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली बार दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नरेंद्र मोदी को, जो कि भारत के प्रधानमंत्री हैं। तो नरेंद्र मोदी को दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय साहसी महिला पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रिजवाना हसन को। तो रिजवाना हसन को अंतर्राष्ट्रीय साहसी महिला पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिष्ठित भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हर्षाली मल्होत्रा को। तो हर्षाली मल्होत्रा को भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। Next question, Netaji research bureau द्वारा नेताजी अवार्ड 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, शिंजो आबे को।
तो शिंजो आबे को नेताजी अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है और वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी अच्छी लग रही है तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। साथ ही आप कमेंट बॉक्स में मुझे ये भी बता सकते हैं कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए, जैसे कि Geography, History, Polity या फिर बेसिक साइंस। तो जो भी कमेंट्स हमारे कमेंट बॉक्स में मेजोरिटी ऑफ रहेंगे, मैं उस पर आपको जल्दी से जल्दी वीडियो प्रोवाइड करवाने की कोशिश ज़रूर करूँगा। और साथ ही फ्रेंड्स, अगर आप हमारी हर वीडियो के ई नोट्स और पीडीएफ चाहते हैं तो हमारी जो साइट है Ravi study I Q G K dot com, यहाँ पर विजिट कर सकते हैं। आपको हर वीडियो के ई नोट्स प्लस पीडीएफ बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, गणतंत्र दिवस परेड में किस राज्य की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी चुना गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश की झांकी को। तो उत्तर प्रदेश राज्य की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी चुना गया है गणतंत्र दिवस परेड में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय स्वास्थ्य सुविधा रजिस्टर में विभिन्न स्वास्थ्य सुविधाओं को जोड़ने के लिए किस राज्य ने आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उत्तर प्रदेश राज्य ने। तो उत्तर प्रदेश राज्य ने आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को मरणोपरांत पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जापान देश के। तो जापान देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे शिंजो आबे, जिनको मरणोपरांत पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संत नामदेव राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 किसे प्रदान किया जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सत्यपाल मलिक को। तो सत्यपाल मलिक को संत नामदेव राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया जाएगा। अगला प्रश्न हमारा, जापान के सर्वोच्च सम्मान supreme order of the chrysanthemum 2022 से किसे सम्मानित किया जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, शिंजो आबे को, और इन्हें यह मरणोपरांत दिया जाएगा supreme order of the chrysanthemum award 2022। अगला प्रश्न, ब्रिटेन की संसद ने किस भारतीय महिला को आयुर्वेद रत्न पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तनुजा नेसारी को। तो तनुजा नेसारी को ब्रिटेन की संसद ने आयुर्वेद रत्न पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया है। अगला प्रश्न है, गणित श्रेणी में ब्रेक थ्रू पुरस्कार 2023, जिसे कि ऑस्कर ऑफ साइंस भी कहते हैं, से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, डेनियल स्पीलमैन को, जो कि अमेरिका के हैं। तो डेनियल स्पीलमैन को ब्रेक थ्रू पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। अब मैं आपको अन्य पुरस्कार विजेताओं के नाम बताता हूं। मौलिक भौतिकी में Charles Bennett, Gilles Brassard, David Deutsch और पीटर शोर, इन चारों को मौलिक भौतिकी में ये पुरस्कार मिला है। जीवन विज्ञान में क्लिफोर्ड ब्रैंगविन और एंथोनी हाइमन, इन दोनों को मिला है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्थशास्त्र यानी कि Economics में नोबेल पुरस्कार 2022 से किससे सम्मानित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त तीनों को, यानी कि डगलस डब्ल्यू डायमंड जो कि अमेरिका के हैं, बेन एस बर्नानके जो ये भी अमेरिका के हैं, फिलिप एच डायबिग ये भी अमेरिका के हैं। तो इन तीनों को ही अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी यानी कि यूएनएचसीआर नैनसन पुरस्कार 2022 किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एंजेला मर्कल ने, जो कि पूर्व जर्मन चांसलर रह चुकी हैं। तो एंजेला मर्कल ने नैनसन पुरस्कार 2022 जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, AIPH world green city पुरस्कार 2022 किस शहर ने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, हैदराबाद शहर ने। तो हैदराबाद शहर ने AIPH world green city पुरस्कार 2022 जीता है। हैदराबाद को यह पुरस्कार उनके तेलंगाना कु हरिता हरम प्रोग्राम के लिए दिया गया है, यह भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, प्रतिष्ठित सशस्त्र रामानुजन पुरस्कार 2022 किसने जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, युनकिंग टैंग ने, जो कि चीन की है। तो युनकिंग टैंग ने सशस्त्र रामानुजन पुरस्कार 2022 जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, गोलकीपर्स ग्लोबल गोल्स पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई, उपयुक्त सभी को, यानी कि जारा जोया जो कि अफगानिस्तान से हैं, बेनेसा नकाटे ये युगांडा से हैं, राधिका बत्रा ये भारत की हैं, उर्सुला वॉन डेर लेयोन ये ईयू की प्रमुख हैं। तो इन चारों को ही गोलकीपर्स ग्लोबल गोल्स पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स, आपको एक बार फिर इन्फॉर्मेशन देता हूं कि हमारी अर्धवार्षिक Current Affairs की बुक लॉन्च हो चुकी है, जिसमें हमने जनवरी से जून तक के सभी Current Affairs को टॉपिक वाइज एमसीक्यूज फॉर्म में और वन लाइनर फॉर्म में आपके लिए प्रोवाइड कराए हैं। और इस बुक के लास्ट में हमने 15 टेस्ट के सेट्स भी रखे हैं, जिससे कि आपके Current Affairs की तैयारी काफ़ी अच्छे तरीके से हो जाएगी। और इस बुक को आप अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से भी बाय कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। और साथ ही हमारी 50,000 जीके की बुक भी लॉन्च हो चुकी है और इस बुक को हमने इतना कमाल तरीके से बनाया है कि आपके एग्जाम में 90 टू 95% ऑफ क्वेश्चंस इसी बुक से आ रहे हैं। तो आप इन दोनों बुक्स को बाय करें और अपने एग्जाम के प्रिपरेशन को और भी ज़्यादा बेहतर बनाएं। Next question, Miss India USA 2022 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आर्या वालवेकर ने। तो आर्या वालवेकर ने मिस इंडिया यूएसए 2022 का खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Chevalier de la Legion d'Honneur 2022 से किस भारतीय को सम्मानित किया जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, शशि थरूर को। तो शशि थरूर को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Chevalier de la Legion d'Honneur 2022 से सम्मानित किया जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस साहित्यकार को उनके हिंदी उपन्यास प्रमेय के लिए साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2022 प्रदान किया जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, भगवंत अनमोल को। तो भगवंत अनमोल को उनके हिंदी उपन्यास प्रमेय के लिए साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2022 प्रदान किया जाएगा। अगला प्रश्न हमारा, दुनिया का सबसे प्रतिष्ठित नोबेल शांति पुरस्कार 2022 किसने जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त तीनों ने। फ्रेंड्स, आपको ये बता दूँ कि ये जो नोबेल शांति पुरस्कार 2022 वाला है, ये एक पर्सनैलिटी और दो संगठनों को दिया गया है। जो एक पर्सनैलिटी है, इनका नाम है एलिस वालियात्स्की, ये बेलारूस के मानवाधिकार अधिवक्ता हैं। और दो ऑर्गेनाइजेशन यानी कि जो संगठन है, एक है मेमोरियल जो कि रूसी मानवाधिकार संगठन है, दूसरी है सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज, ये यूक्रेनी मानवाधिकार संगठन है। तो इन तीनों को ही 2022 का नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया है। और इन्हें यह पुरस्कार क्यों दिया गया है? युद्ध अपराधों, मानवाधिकारों के हनन और सत्ता के दुरुपयोग का दस्तावेजीकरण करने के लिए। और यह पुरस्कार कौन प्रदान करता है? नॉर्वेजियन नोबेल समिति। तो यह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस हिंदी लेखक को उनके नाटक महाबली के लिए 31वें व्यास सम्मान 2021 से सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, असगर वजाहत को। तो असगर वजाहत को उनके हिंदी नाटक महाबली के लिए 31वें व्यास सम्मान 2021 से सम्मानित किया गया है। Next question, Miss India World 2022 का खिताब किसने जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सिनी सदानंद शेट्टी ने, जो कि कर्नाटक से हैं। तो सिनी सदानंद शेट्टी ने मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय रेंजर पुरस्कार 2022 किस भारतीय नेशनल पार्क ने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, औरंग राष्ट्रीय उद्यान और टाइगर रिजर्व ने, जो कि असम में है। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, डेसिडेंट ह्यूमन राइट्स अवार्ड 2022 किस देश के नागरिकों ने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यूक्रेन देश के नागरिकों ने। तो यूक्रेन के नागरिकों ने डेसिडेंट ह्यूमन राइट्स अवार्ड 2022 जीता है। Next question, Miss India world wide 2022 का खिताब किसने जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, खुशी पटेल ने। तो खुशी पटेल ने मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 का खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the book of form and emptiness उपन्यास के लिए महिला फिक्शन पुरस्कार 2022 किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, रूथ ओजेकी ने। तो रूथ ओजेकी ने the book of form and emptiness उपन्यास के लिए महिला फिक्शन पुरस्कार 2022 जीता है। अगला प्रश्न है, प्रतिष्ठित वर्ल्ड जमान पदक से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दीपक धर। तो दीपक धर पहले भारतीय बने हैं जिन्होंने बोल्टजमान पदक जीता है।
अगला प्रश्न हमारा, ऑस्कर अवार्ड्स 2022 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, विल स्मिथ ने। तो विल स्मिथ को ऑस्कर अवार्ड्स 2022 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है। अब मैं आपको ऑस्कर अवार्ड्स 2022 में विजेताओं के बारे में कुछ बताता हूँ। सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार इसमें कोडा मूवी को मिला है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड विल स्मिथ को मिला है किंग रिचर्ड्स मूवी के लिए। वहीं सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जेसिका चेस्टेन को मिला है the eyes of Tammy Faye movie के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुलित्जर पुरस्कार 2022 से किन भारतीय फोटोग्राफरों को सम्मानित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई, उपयुक्त सभी को, यानी कि अदनान आबिदी को, सना इरशाद मट्टू, अमित दवे, दानिश सिद्दीकी को मरणोपरांत, तो इन चारों को ही पुलित्जर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय महिला अधिकार कार्यकर्ता को चेंज मेकर अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सृष्टि बख्शी को। तो सृष्टि बख्शी को चेंज मेकर अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न हमारा, शरणार्थियों का स्वागत करने के लिए यूनेस्को शांति पुरस्कार 2022 किसने जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एंजेला मर्केल ने, जो कि पूर्व जर्मन चांसलर रह चुकी हैं। तो एंजेला मर्केल ने यूनेस्को शांति पुरस्कार 2022 जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय मूल की महिला ने पहला महारानी एलिजाबेथ द्वितीय पुरस्कार 2022 जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सुएला ब्रेवरमैन ने। तो सुएला ब्रेवरमैन पहली भारतीय मूल की महिला बनी है जिन्होंने महारानी एलिजाबेथ द्वितीय पुरस्कार 2022 जीता है। फ्रेंड्स, अगर आप इंग्लिश में कंटेंट पढ़ना चाहते हैं तो हमारे इंग्लिश चैनल रवि दित्ती क्लासेस पर विजिट कर सकते हैं, इसे सब्सक्राइब करें अगर आप इंग्लिश में कंटेंट पढ़ना चाहते हैं। और साथ ही अगर आप Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो यूट्यूब पर हमारा नंबर एक Current Affairs का चैनल है, Current Affairs बाय रवि, यहाँ पर आप विजिट करें, इसे सब्सक्राइब करें अगर आप Current Affairs पढ़ना चाहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय महिला वैज्ञानिक को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा option A, doctor Swati Piramal को। तो डॉक्टर स्वाति पिरामल को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानवता की सेवा के लिए लद्दाख के सर्वोच्च नागरिक सम्मान डी पाल आर नगम दस्तन 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दलाई लामा जी को। तो दलाई लामा जी को लद्दाख के सर्वोच्च नागरिक सम्मान डी पाल आर नगम दस्तन 2022 से सम्मानित किया गया है।
अगला प्रश्न, प्रतिष्ठित fellow of the American Academy of Neurology पुरस्कार 2022 के लिए किस भारतीय चिकित्सक को चुना गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा option C N V Sundarachari को। तो एन वी सुंदराचारी को fellow of the American Academy of Neurology पुरस्कार 2022 के लिए चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिष्ठित लिबर्टी मेडल 2022 से किसे सम्मानित किया जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी व्लादिमीर जेलेंस्की को, जो कि यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं। तो व्लादिमीर जेलेंस्की को लिबर्टी मेडल 2022 से सम्मानित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian film festival of Melbourne 2022 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रणबीर सिंह ने। तो रणबीर सिंह ने Indian film festival of Melbourne 2022 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब जीता है और वहीं सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार शेफाली शाह ने जीता है जलसा मूवी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैकल्पिक और पूरक चिकित्सा के लिए शेख जायद अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2022 किसने जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी वजाहत हुसैन ने। तो वजाहत हुसैन ने शेख जायद अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2022 जीता है। अगला प्रश्न है, किस भारतीय लेखिका और कवित्री ने पेन जर्मन हरमन कैस्टन पुरस्कार 2022 जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मीना कंडासमी ने। तो मीना कंडासमी ने पेन जर्मन हरमन कैस्टन पुरस्कार 2022 जीता है। अगला प्रश्न हमारा, लोक नायक फाउंडेशन के आठवें साहित्य पुरस्कार 2022 जिसे कि आंध्र ज्ञानपीठ भी कहते हैं, से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तनिकेला भरनी को, जो कि तेलुगु लेखक और अभिनेता हैं। तो तनिकेला भरनी को आठवें साहित्य पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ऑस्ट्रेलिया में किन दो भारतीय छात्रों ने प्रतिष्ठित विक्टोरियन प्रीमियर का पुरस्कार जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी दिव्यांगना शर्मा और रितिका सक्सेना ने। तो इन दोनों ने प्रतिष्ठित विक्टोरियन प्रीमियर का पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटेन के किस पहले भारतीय सांसद और भारतीय स्वतंत्रता सेनानी के लंदन में बने घर को ब्लू प्लैक सम्मान दिया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दादा भाई नौरोजी के घर को। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस विद्वान को भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद आईसीसीआर के लिए वशिष्ठ इंडोलॉजिस्ट पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जेफरी आर्मस्ट्रांग को, जो कि कनाडा के हैं। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिष्ठित Lisbon Triennale Millennium BCP lifetime achievement पुरस्कार 2022 जीतने वाली दक्षिण एशिया की पहली महिला वास्तुकार कौन बनी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मरीना तबस्सुम, जो कि बांग्लादेश की हैं।
फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है और वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी अच्छी लग रही है तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। साथ ही आप कमेंट बॉक्स में मुझे ये भी बता सकते हैं कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए, जैसे कि Geography, History, Polity या फिर बेसिक साइंस। तो जो भी कमेंट्स हमारे कमेंट बॉक्स में मेजोरिटी ऑफ रहेंगे तो मैं उस पर आपको जल्दी से जल्दी वीडियो प्रोवाइड करवाने की कोशिश ज़रूर करूँगा। साथ ही फ्रेंड्स, अगर आप हमारी हर वीडियो के ई नोट्स प्लस पीडीएफ चाहते हैं तो हमारी जो साइट है Ravi study I Q G K dot com, यहाँ पर विजिट कर सकते हैं। आपको इस साइट पर फ्री में पीडीएफ और ई नोट्स हर वीडियो के मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, डॉक्टर सी नारायण रेड्डी राष्ट्रीय साहित्य पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रतिभा रे को। तो प्रतिभा रे को डॉक्टर सी नारायण रेड्डी राष्ट्रीय साहित्य पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए ड्रीमिसेस पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सत्यनारायण मुंदियूर को। तो सत्यनारायण मुंदियूर को ड्रीमिसेस पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। Next question, Mrs Universe Divine 2022 का खिताब किसने जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पल्लवी सिंह ने। तो पल्लवी सिंह ने मिसेस यूनिवर्स डिवाइन 2022 का खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2022 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों ने, यानी कि सरावनन शिव कुमार जिन्हें कि सूर्य कहते हैं और अजय देवगन। तो इन दोनों ने ही अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2022 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब जीता है। फ्रेंड्स, आप हमारे व्लॉगिंग चैनल के साथ भी जुड़ सकते हैं। हमारे व्लॉगिंग चैनल का नाम है रवि दिति ब्लॉग्स। आप इस चैनल पर विजिट करें, इसे सब्सक्राइब करें और हमारे इंटरेस्टिंग ब्लॉग्स का आनंद लें और इस चैनल को भी आप खूब सारा सपोर्ट ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mumbai international film festival of India 2022 के सत्रहवें संस्करण में किस डॉक्यूमेंट्री ने सर्वश्रेष्ठ वृत्तचित्र के लिए प्रतिष्ठित गोल्डन शंख पुरस्कार जीता है? सही आंसर हो जाएगा option D, turn your body to the sun. तो इसने प्रतिष्ठित गोल्डन शंख पुरस्कार जीता है। अगला प्रश्न हमारा, किस भारतीय अमेरिकी उद्यमी को उत्तरी कैरोलिना के सर्वोच्च राजकीय सम्मान से सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, स्वदेशी चटर्जी को। तो स्वदेशी चटर्जी को उत्तरी कैरोलिना के सर्वोच्च राजकीय सम्मान से सम्मानित किया गया है। हमारा आखिरी क्वेश्चन है आज का, समुद्र तटों में स्वच्छता बनाए रखने और तैराकों को सुरक्षा प्रदान कराने के लिए भारत के किन समुद्र तटों को अंतर्राष्ट्रीय इको लेबल ब्लू फ्लैग प्राप्त हुआ है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों को, यानी कि मिनिकॉय थंडी समुद्र तट जो कि लक्षद्वीप में है और कदमत समुद्र तट ये भी लक्षद्वीप में है। तो इन दोनों तटों को ब्लू फ्लैग प्राप्त हुआ है, ये आपको याद रखना है।
तो ये थे फ्रेंड्स हमारे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपको एक बार फिर इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि हमारी अर्धवार्षिक Current Affairs की बुक लॉन्च हो चुकी है, जिसमें हमने जनवरी से जून तक के सभी Current Affairs को टॉपिक वाइज वन लाइनर फॉर्म में और एमसीक्यूज फॉर्म में आपके लिए प्रोवाइड करवाए हैं। और इस बुक के लास्ट में हमने 15 टेस्ट के सेट्स भी रखे हैं, जिससे कि आपके Current Affairs की तैयारी काफ़ी अच्छे तरीके से हो जाएगी। और इस बुक को आप अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से भी बाय कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। और साथ ही हमारी 50,000 जीके की बुक भी लॉन्च हो चुकी है और इस बुक को हमने इतना कमाल तरीके से बनाया है कि आपके एग्जाम में 90 टू 95% ऑफ क्वेश्चंस इसी बुक से आ रहे हैं। तो आप इन दोनों बुक्स को बाय करें और अपने एग्जाम के प्रिपरेशन को और भी ज़्यादा बेहतर बनाएं। तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो, जिसमें मैंने आपको पुरस्कार और सम्मान टॉपिक काफ़ी डिटेल में पढ़ा दिया। आशा करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अपना फीडबैक हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो चलिए अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and wish you all the best.